हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल jyotish yan में। दोस्तों, आज के भागदौड़ के युग में ज़्यादातर लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमाई करने की कोशिश में लगे हुए हैं। इनमें से कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कम आमदनी में ही गुजर बसर कर लेते हैं, लेकिन कुछ एक बहुत कमाने के बावजूद भी अपने धन का उपयोग मनचाहे तरीके से नहीं कर पाते। अननेसेसरी फिजूल के खर्चों की भरमार लगी रहती है, घर में रुपए पैसे की बरकत नहीं होती। ऐसा क्यों होता है? जी तोड़ मेहनत करके खूब कमाई के बावजूद यदि आपके घर में बरकत नहीं हो रही है तो इसका कारण घर में vastu dosh, ग्रहों के बलाबल में कमी या आपके रहन सहन के गलत तरीके हो सकते हैं। सो, आज की वीडियो में हम इन सब पॉइंट्स को डिस्कस करते हुए एक जनरल इन्फॉर्मेशन देते हुए कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिनसे आपकी अननेसेसरी खर्चों पर कंट्रोल हो पाए। पर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी हमारी नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। हर इंसान के जीवन में laxmi का, धन का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। शास्त्रों में कहा भी गया है कि सुबह उठते ही आप अपने दोनों हाथों का दर्शन करें और निम्न श्लोक को बोलते हुए प्रार्थना करें तो इन दिन की शुरुआत अच्छी होती है। किसी भी व्यक्ति के जीवन में धन योग उसकी जन्म कुंडली से तय होता है। जन्म कुंडली में धन योग होने के बावजूद भी व्यक्ति रुपए पैसे संबंधी मामलों में संतुष्ट नहीं हो पाता। इस बात को दूसरे शब्दों में यूं कहें कि धन की बरकत नहीं होती। ऐसे लोगों के पास धन तो आता है पर फिजूल खर्ची, बेफिजूल के कामों में पैसा खर्च होना, आए दिन खर्चों की भरमार लगी रहना आम बात हो जाती है। ऐसा होने के पीछे रीज़न है कुंडली में धन योग के होते हुए भी कुछ दूसरे ऐसे योग मौजूद होते हैं जिसकी वजह से व्यक्ति पूरी जिंदगी पैसे की समस्याओं से जूझता रहता है। कुंडली में इन योगों को देखने के अलावा घर में vastu dosh भी बरकत नहीं होने का एक कारण हो सकता है और व्यक्ति की आदतें और रहन सहन की वजह से भी घर की सुख शांति और समृद्धि पर बुरा प्रभाव पड़ता है। सबसे पहले बात करते हैं जन्म कुंडली में धन योग के बारे में। कुंडली में दूसरे भाव को धन भाव कहा गया है। इसके मालिक ग्रह की पोजीशन धन के बारे में संकेत देती है। कुंडली का चौथा भाव हमारे जीवन में सुख सुविधाओं को जीने का संकेत देता है। पांचवा भाव अचानक धन भाव को बताता है। इस भाव से अचानक धन मिलना, ये सब चीज़ें पता चलती हैं। छठे भाव से कर्ज और रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखा जाता है। सातवां भाव व्यापार भाव कहा जाता है। इससे पार्टनर, पार्टनरशिप देखी जाती है। ग्यारहवां भाव इनकम और प्रॉफिट का होता है, तो बारहवां भाव खर्च से, हमारे व्यय से संबंधित होता है। तो इन सब भावों की स्थिति कैसी है, इनके स्वामी ग्रह और इनमें प्लेस्ड ग्रह किस अवस्था में है, इन सब की इंपॉर्टेंस धन संबंधी मामलों को समझने में खास मानी गई है। व्यक्ति की जन्म कुंडली में धन संबंधी योग तो मौजूद है, लेकिन पैसे की बरकत नहीं हो रही। इसका मुख्य कारण यह है कि धन योग बनाने वाले ग्रह आठवें या बारहवें भाव में बैठे हैं। दूसरा, कुंडली में कुछ ऐसे योग हैं जिनसे रुपए पैसे में बरकत नहीं है, जैसे सिक्स्थ हाउस और सेवेंथ हाउस के स्वामी ग्रह की आपस में युति हो जाना, फोर्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस के स्वामी ग्रह का योग हो जाना, या सिक्स हाउस और फर्स्ट हाउस के स्वामी ग्रहों की युति हो जाना, या फिर ट्वेल्थ हाउस और एट्थ हाउस के लॉर्ड का कंजक्शन हो जाना, यानी इस तरह के योग कुंडली में हो तो धन हानि होती है। ज्योतिष शास्त्र में ऐसा बताया गया है कि धन भाव में rahu ketu आ जाएं तो रुपए पैसे की बरकत नहीं होती। यदि बारहवें भाव में लग्न में rahu ketu आ जाएं तो ऐसा व्यक्ति अपनी रुपया पैसा सोच समझकर खर्च नहीं करता, वह अपना ज़्यादातर खर्च फिजूल के काम, फिजूल की चीज़ों में करता है और खर्च करने के बाद वह पछताता है। यदि बहुत सारे शुभ ग्रह आठवें या बारहवें भाव में आ जाएं तो भी धन योग मौजूद होते हुए भी इंसान के पैसे में बरकत नहीं होती। ये तो बात हुई कुंडली को लेकर, पर बहुत बार vastu dosh होने से कुंडली के बने योग हमें फ़ायदा नहीं दे पाते। हम जिस जगह पर रह रहे हैं, जिस एटमॉस्फेयर में जी रहे हैं, वो कितनी नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जी से भरा है, ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है। यानी vastu dosh भी घर में बरकत नहीं होने का दूसरा कारण हो सकता है। जैसे यदि वास्तु के हिसाब से ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में टॉयलेट, किचन या सीढ़ियाँ बना ली जाए तो dhan yog योग के मौजूद रहते हुए भी बरकत होना असंभव है। अर्थात योगों के मौजूद रहने से धन तो आएगा, लेकिन व्यक्ति का पैसा बेफिजूल कामों पर खर्च होगा। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार ईशान कोण को पवित्र बनाए रखें। इस स्थान पर पूजा घर या अनाज रखने का स्टोर बनाएं। यदि आपने उत्तर दिशा यानी नॉर्थ डायरेक्शन में कोई हैवी कंस्ट्रक्शन कर लिया है या दक्षिण दिशा में underground water tank, safety tank या अंडरग्राउंड कोई निर्माण किया हुआ है तो पैसे की बरकत नहीं होगी। इसके लिए उत्तर दिशा की तरफ कम और हल्का निर्माण करें। हमेशा इस स्थान से फ्रेश एयर घर में प्रवेश करे, ऐसी कोशिश रहे। अगर आप चाहते हैं कि आपके धन में बढ़ोतरी हो और बचत हो तो तिजोरी और अलमारी जिसमें धन रखना हो उसे साउथ की वॉल से सटाकर इस तरह रखें कि उसका मुंह नॉर्थ की ओर रहे, क्योंकि दक्षिण दिशा की ओर तिजोरी का मुंह होने पर धन नहीं ठहरता और उत्तर दिशा यानी नॉर्थ डायरेक्शन में कुबेर धन के स्वामी का वास माना जाता है। घर के दक्षिण पश्चिम दिशा में टॉयलेट या वाटर टैंक होने पर धन नहीं ठहरता है। घर की उत्तर पूर्व दिशा में डस्टबिन या कचरा नहीं रखना चाहिए। कहते हैं कि यहाँ गंदगी होने से धन का नाश होता रहता है। घर की हर रोज़ सफा साफ सफाई का ख्याल रखना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर घर के नल से पानी टपकता रहे तो आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। ऐसा माना जाता है कि नल के टपकने के साथ साथ धीरे धीरे धन का नुकसान होता है और घर में बरकत नहीं रहती, तो इसे जितना जल्दी हो सके ठीक कर लेना चाहिए। सो घर के vastu dosh को जितना जल्दी हो सके दूर कर लेना चाहिए। ये तो बात हुई वास्तु की। इसके अलावा laxmi की कृपा बनी रहे और पैसे की बरकत घर में होती रहे, इसमें इंसान की रहन सहन की आदतें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करती हैं। इसलिए सुख समृद्धि पाने के लिए इंसान को रहन सहन के कुछ नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए। जैसे पश्चिम और दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके कभी खाना नहीं खाएं। वास्तु के हिसाब से पश्चिम दिशा की ओर खाना खाने से वह खाना डाइजेस्ट नहीं होता है, सेहत संबंधी लाभ नहीं होता है और दक्षिण दिशा में यम का निवास माना जाता है, तो दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खाना खाएं तो हमेशा डर बना रहता है। इसके साथ हमेशा ताज़ा शुद्ध खाना खाएं, बासी खाना ना खाएं। जितना हो सके उत्तर और पूर्व दिशा की ओर मुंह करके खाना खाएं।
धन की हानि से बचने के लिए या फंसा हुआ धन पाने के लिए मंगलवार को कभी धन उधार नहीं लेना चाहिए और बुधवार को कभी उधार देना नहीं चाहिए। माना गया है कि मंगलवार को कर्ज लेने और बुधवार को कर्ज देने से कभी karz se mukti नहीं मिलती है। और कहा गया है कि कर्ज का भुगतान मंगलवार की चतुर्थ मंगलवार को या चतुर्थी नवमी चतुर्दशी तिथि को या किसी भी महीने की चार, नौ और चौदह तारीख को करें तो शीघ्र ही karz se mukti मिलती है। इसके अलावा घर में जितना हो सके सफाई रखना, साफ खाना, साफ पहनना, सोने का स्थान अच्छा और स्वच्छ साफ होना, घर के बड़े बुजुर्गों की रिस्पेक्ट करना, घर के सभी सदस्यों के साथ अच्छा बिहेव करना, मिलजुल कर रहना, तुलसी, बिल्वपत्र और कमल के फूल के पौधे को कभी नहीं लांघना। इन सब छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखा जाए तो आपको ये शिकायत कभी नहीं होगी कि पैसा तो आता है पर बरकत नहीं होती। दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर परिवार में हर समय सुख, शांति और समृद्धि रहे। इसके लिए वह अपने व्यापार या नौकरी में भी जी जान से मेहनत करता है, पूजा पाठ करता है, तीर्थ यात्राएं करता है, पर फिर भी उसे इतनी समृद्धि नहीं मिलती। पर आज की वीडियो में बताएगी इस जनरल इन्फॉर्मेशन में इन छोटे-छोटे उपायों को अगर आप अपनाएं तो काफ़ी हद तक आपकी धन की समस्याएं दूर हो सकती हैं। सो आई होप आपको आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। ज्योतिष से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। For daily updates on astrology join us with our Facebook page Jyotish Gyan और you can mail us on our Gmail I D. For call consultation connect on website futurestudyonline dot com and download the app from Google Play Store. ये सारे लिंक्स आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। सो, मिलते हैं ज्योतिष से जुड़ी नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।